क्या आपको पता है कि सन 1947 में एक रुपये की कीमत तेरह डॉलर के बराबर होते थे। फिर इंडिया आज़ाद होने के बाद 1947 में एक रुपये की कीमत एक डॉलर के बराबर की गई थी। फिर उसके बाद भारत कर्ज में डूबते गया। फिर इंदिरा गांधी जी ने ये फैसला किया कि रुपए की कीमत को कम कर दी जाएगी। उसके बाद रुपए की कीमत घटते ही जा रही है। और कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको लगता है कि फ्यूचर में इंडियन करेंसी की कीमत वापस से डॉलर की जितनी हो सकती है क्या? और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा।